सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोज के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, हिंदू धर्म में माँ लक्ष्मी को धन की देवी माना गया है। ऐसा कहा जाता है कि इंसान के जीवन में आने वाली सभी धन संबंधित समस्याओं का समाधान इनके पास होता है। यही वजह है कि नौकरी या बिजनेस में तरक्की और धन लाभ के लिए सबसे पहले माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने की कोशिश की जाती है। माँ लक्ष्मी का ये उपाय करने से आपकी धन के मामले में किस्मत तेजी से बढ़ेगी। इसके बाद पैसा आपके पास स्वयं चलकर आने लगेगा। आपको ये उपाय हर शुक्रवार के दिन करना है। इसकी वजह यह है कि शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का दिन होता है। इस दिन माँ लक्ष्मी अपने भक्तों पर कुछ ज़्यादा ही मेहरबान रहती है। इस उपाय को आप शुक्रवार के दिन अपने घर या ऑफिस से निकलने से पहले करें ताकि इसका संपूर्ण लाभ आपको मिल सके। तो चलिए जानते हैं इस उपाय के बारे में। पहला उपाय है नौकरी पेशे वाले लोगों के लिए। नौकरी पेशा लोग शुक्रवार को सुबह स्नान करने के बाद माता लक्ष्मी के सामने घी के दो दीपक प्रज्वलित कर दे। इसके बाद माता रानी के सामने एक सिक्का रख दे। इस सिक्के के ऊपर पहला दीपक रख दे और दूसरे दीपक से माता की आरती करे। आरती समाप्त हो जाने के बाद लक्ष्मी जी के सामने हाथ जोड़कर अपनी मनोकामना उनको कह दे। अब दीपक के नीचे रखे सिक्के को अपने पर्स में रख ले और फिर ऑफिस चले जाए। इस सिक्के को एक हफ्ते तक अपने पास ही रखे। फिर अगले शुक्रवार के दिन नए सिक्के का प्रयोग करे और अपने इस पुराने यानी कि पिछले हफ्ते के सिक्के को किसी गरीब व्यक्ति को दान कर दे। इस तरह यह क्रम हर शुक्रवार चलता रहना चाहिए। इससे आपके पास धन की कमी नहीं होगी और नौकरी में प्रमोशन के चांस बढ़ जाएंगे। दूसरा उपाय है बिजनेस करने वाले लोगों के लिए। व्यापारी बंधु शुक्रवार को नहा धोकर माता लक्ष्मी जी की पूजा करें। पूजा के समय माता रानी को नारियल का प्रसाद चढ़ा दे। अब इस नारियल को फोड़कर प्रसाद अपने साथ दुकान या दफ्तर ले जाए और यहाँ अपनी दुकान या ऑफिस में काम करने वाले लोगों को प्रसाद बांट दे। आप चाहे तो अपने कस्टमर को भी प्रसाद बांट सकते हैं। इससे आपको बिजनेस में लाभ होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें।